Hello students, welcome to Magnet Brains. हम आ गए फिर अपनी बुक कृतिका भाग एक का सेकेंड chapter. कल हम आपको फर्स्ट chapter समझा चुके हैं और उनके प्रश्न उत्तर भी सॉल्व करा चुके हैं। ये जो हम सेकंड chapter पढ़ने जा रहे हैं, इनकी राइटर हैं मृदुला गर्ग जी। तो मृदुगल मृदुला गर्ग जी ने जो ये chapter लिखा है, mere sang ki auraten, मतलब उनके परिवार में उनके साथ साथ जो औरतें रहीं उनके बारे में, उनकी नानी, परदादी, माँ और फिर उनके साथ उनकी बहनें, ये जितनी भी औरतें रहीं इन सब के बारे में इस chapter में उन्होंने समझाया है। इनके साथ उनके रिश्ते कैसे रहे या उन्होंने इनके साथ क्या-क्या चीज़ें सीखी, ये सारी चीज़ें इस chapter में हमको एक एक करके मृदुल, मृदुला गर्ग जी ने हमको बताई हैं। याद रखिए, जब इस तरीके के chapter आते हैं, जो उन्होंने इन्होंने लिखा बहुत बड़ा था, लेकिन उसका एक अंश ही हमारे सामने प्रस्तुत किया गया है। तो ये जो अंश प्रस्तुत किया है, इसमें ये चीज़ जब इस तरह के पार्ट आते हैं तो ये अधूरे रहते हैं, कहाँ से शुरू हो रहे हैं कहाँ ख़त्म हो रहे हैं, कुछ ऐसा नहीं रहता। लेकिन तब भी जो ये पार्ट शुरू हुआ है, इन्होंने अपनी नानी के साथ में से शुरू किया है और साथ में जब इन्होंने स्कूल में पढ़ रही थी, कैसे कैसे क्या हो रहा था, ये सारी चीज़ें इन तक पहुंची हैं और इन्होंने बताई हैं। लेकिन एक चीज़ बहुत अच्छे से याद रखिएगा, इनमें बहुत सारी लेडीज़ हैं, इनकी बहनें हैं, इनके भाई हैं, उन्होंने कौन-कौन सा प्रोफेशन लिया या किस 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 तरीके से उनके प्रोफेशन या उनकी शादियां, जो कुछ भी रहा, वो सब चीज़ों के बारे में बताया गया है। तो इसलिए chapter को केयरफुली समझिएगा, क्योंकि इससे रिलेटेड जो क्वेश्चंस आएंगे वो आपको बहुत केयरफुली करने होंगे, क्योंकि इस बार आपके एग्जाम में जो आ रहे हैं वो एमसीक्यूज बेस्ड क्वेश्चन आ रहे हैं। तो ये chapter chapter आपका रीड करना बहुत ही बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अगर आपने एक बार भी chapter रीड करने में ज़रा सी भी ढिलाई करी कि हम chapter हम चलो नहीं करते, हम क्वेश्चन आंसर पढ़ लेंगे हो जाएगा, नहीं, आपका chapter पढ़ना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब एमसीक्यूज बेस्ड क्वेश्चन आते हैं तो वो chapter के बीच से कहीं पर भी से लिए जा सकते हैं। तो चलिए अब देखते हैं इस chapter में मृदुला गर्ग जी ने अपने और अपने परिवार में और उनके साथ जो औरतें रहीं उनके बारे में क्या कहा है। तो पहला क्या है, प्रस्तुत संस्मरण लेखिका मृदुला गर्ग द्वारा लिखा गया है। संस्मरण मतलब किसी चीज को जब हम याद करके लिखते हैं, यानी हमारे साथ घटित तो हो चुकी है और फिर उन यादों से निकाल के हम उन्हें कुछ पन्नों पर लिखते हैं, उनको सजीव करने की कोशिश करते हैं, तो वो क्या कहलाते हैं, हमारे संस्मरण। याद रखिएगा, ये आप ये गद्य की एक विधा है संस्मरण।
क्या है इसमें लेखिका ने अपने परिवार की औरतों के व्यक्तित्व और स्वभाव पर प्रकाश डाला है कि मतलब उनके परिवार में जो जो औरतें रहीं उनका कैसा व्यक्तित्व रहा है, कैसे कैसे अपने अपने वर्क प्लेस में उन लोगों ने काम किया, चाहे घर हो चाहे बाहर हो, उन्होंने किस तरीके से काम किया। लेखिका ने अपनी नानी के बारे में बहुत कुछ सुन रखा था। लेखिका की नानी अनपढ़, परंपरावादी और पर्दा प्रथा वाली औरत थी। उनके नाना ने तो विवाह के बाद कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय से बैरिस्ट्री पास की और विदेशी शान शौकत की जिंदगी बिताने लगे, परंतु नानी पर इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ा। क्या उन्होंने सबसे पहले शुरू किया अपने परिवार की सबसे बड़ी जो सम्माननीय सदस्य थी उनकी नानी। उनकी नानी के बारे में उन्होंने सिर्फ सुना था। क्या सुना था कि वो बहुत ही परंपरावादी लेडी थी, लेकिन नाना क्या थे, उन्होंने कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय से बैरिस्ट्री की और विदेशी शान शौकत के उसमें आ गए थे। मतलब विदेशी जो चमक धमक रहती है वो सब उनके ऊपर हावी था और वो वैसे ही जीवन व्यतीत करते थे। मगर नानी इसके जस्ट विपरीत थी, वो हिंदुस्तानी परंपराओं से बंधी और उन परंपराओं को पालन करने वाली औरत थी। अब क्या, अतः नानी ने अपनी पुत्री की शादी की जिम्मेदारी अपने पति के एक मित्र स्वतंत्रता सेनानी प्यारेलाल शर्मा को सौंप दी कि वे अपनी बेटी की शादी आज़ादी के सिपाही से करवाना चाहती थी। तो क्या हुआ, अब जो नाना जी थे वो विदेश विदेशी शान शौकत से ज़्यादा करते थे, तो उन्हें विश्वास नहीं था कि अगर मैंने अपनी बेटी की शादी अपने पति के हाथ में सौंप दी कि तुम उसके लिए लड़का ढूंढो, तो वो ज़रूरी कोई ब्रिटिश या कोई बाहर अपने जैसा ही लड़का ढूंढ लाएंगे। तो इन्होंने इसके जस्ट विपरीत क्या किया, इनके पति के एक मित्र थे, उन वो मित्र क्या थे, स्वतंत्रता सेनानी थे। तो उनसे बोला कि मेरी बेटी के लिए एक ऐसा लड़का ढूंढिए जो अपने देश के प्रति समर्पित हो, अपने देश को ज़्यादा सम्मान करता हो, क्योंकि उस समय देश क्या था, परतंत्र था, अंग्रेजों के अधीन था। तो अंग्रेजों के अधीन होने की जगह तो वहाँ पर जो स्वतंत्रता सेनानी थे वो क्या करते थे, हमेशा ऐसे लोगों के साथ उनका रहता था कि जो देश के प्रति समर्पित रहें। तो ऐसे ही व्यक्ति को वो अपनी पुत्री के लिए ढूंढना चाहते थे, यानी कि मृदुला गर्ग की माँ के लिए पति, यानी मृदुला गर्ग के पिता, ऐसे। तो अब यहाँ पर हम क्या आ गए, अतः लेखिका की मां की शादी एक स्वतंत्रता सेनानी से हुई। जब सौंपा गया तो उनकी शादी भी एक स्वतंत्रता सेनानी से हुई। वे अब खादी की साड़ी पहना करती थी जो उनके लिए असहनीय थी। लेखिका ने अपनी मां को कभी भारतीय मां जैसा नहीं देखा। कहने का मतलब है कि वो खादी की साड़ी पहनती थी। भाई स्वतंत्रता सेनानी की वाइफ हैं तो जाहिर सी बात है स्वदेश में बना हुआ कपड़ा पहनेंगी, तो मगर वो उनको ज़्यादा पसंद नहीं था। लेकिन लेखिका ने क्या बताया कि मैंने अपनी माँ को कभी अपनी माँ की तरह नहीं देखा। क्यों, आगे देखते हैं।
वे घर परिवार और बच्चों के खान पान आदि में ध्यान नहीं देती थी। भारतीय माँ कैसी होती है कि वो अपने बच्चे, परिवार, घर, पति सबके तरफ ध्यान देती है, लेकिन लेखिका की जो माँ यानी मृदुला गर्ग की जो बेटी थी वो इन सबसे बिल्कुल हटके थी, इन सब चीज़ों पे कभी भी ध्यान नहीं देती थी। उन्हें पुस्तकें पढ़ना और संगीत सुनने का शौक था। उनमें दो गुण मुख्य थे, पहला कभी झूठ ना बोलना और दूसरा वो एक एक की गोपनीय बात को दूसरे पर जाहिर नहीं होने देती थी। मतलब दो बातें जो मृदुला गर्ग जी को अपनी माँ में बहुत अच्छी लगती थी, वो पहली क्या थी कि वो कभी झूठ नहीं बोलती थी और किसी के सीक्रेट को किसी दूसरे को नहीं बताती थी। अगर आपने उनसे सीक्रेट बोल दिया है तो वो अपने पास ही रखती थी, वो किसी दूसरे को शेयर नहीं करेंगी। इसी कारण उन्हें घर में आदर तथा बाहर वालों से दोस्ती मिलती मिलती थी। लेखिका की परदादी को लीक से हटकर चलने का शौक था। उन्होंने मंदिर में जाकर विनती की कि उनकी पतोहू का पहला बच्चा लड़की हो। अब क्या हुआ, शादी करके वो घर आ गई। कौन? मृदुला गर्ग की माँ। उनके बारे में बता रही हैं लेखिका की जो माँ है वो शादी करके आई, अब ये हो गई, लेकिन अब उनकी जो परदादी थी यानी दादी की दादी, ठीक है, जो उनके पिताजी थे, उनकी माँ की जो सास थी, उन्होंने उन्होंने बस ये मांगा कि हमारी पतोही यानी पौत्र वधू की जो पहली औलाद हो वो लड़की हो। मोस्टली क्या होते हैं, लड़के बोलते हैं कि हमारी पहली औलाद लड़का होना चाहिए, वो भी उस समय के ज़माने में। उन्होंने क्या मंदिर मंदिर में जाकर विनती मांगी कि मेरी पहली औलाद यानी मेरी पतोहू की पहली औलाद जो है वो क्या होनी चाहिए, लड़की होनी चाहिए। उनकी यह बात सुनकर लोग हक्के बक्के रह गए। ईश्वर ने उनके घर में पूरी पांच कन्याएं भेज दी। कहने का मतलब उन्होंने पहली औलाद कन्या मांगी थी, लेकिन भगवान ने उनके घर में एक के बाद एक पांच कन्याएं यानी कि लेखिका और उनकी चार बहनें, टोटल मिलाकर पांच बहनें उनकी थी। एक घर एक बार घर में सभी लोग घर से बाहर एक बारात में गए हुए थे। घर में जागरण था, अतः लेखिका की दादी शोर मचने की वजह से दूसरे कमरे में जाके सो गई। तो क्या हुआ कि एक दिन कहीं बाहर चले गए और घर में जागरण चला था, शोर था, तो दादी जो है वो अपना कमरा छोड़ के कहीं दूस, दूसरे कमरे में जाने जाकर सो गई जाके। तभी चोर ने सेंध लगाई और उसी कमरे में घुस आया। अब क्या हुआ, जिस कमरे में दादी सो रही थी उसी कमरे में सेंध लगा के चोर घुस गया। परदादी की नींद खुली, उन्होंने चोर से एक लोटा पानी मांगा। अब जब उनकी नींद टूटी तो उन्होंने कहा कि भैया मुझे एक लोटा पानी लाकर दे दो। बूढ़ी दादी ने हट के आगे चोर को झुकना पड़ा और वह कुएं से पानी ले आया। अब दादी पीछे पड़ गई, नहीं भाई पानी लाके दो, पानी लाके दो। तो बेचारा चोर भी हताश हो गया, जाके वो कुएं से भर के एक लोटा पानी लाके दादी को दे दिया।
पर दादी ने आधा लोटा पानी खुद पिया और आधा लोटा पानी चोर को पिला दिया और कहा कि अब हम माँ बेटे हो गए हैं। यानी कि एक ही जूठा खाने से उन्होंने क्या रिश्ता बना लिया चोर के साथ। पहले तो वो लोटा पानी भर के लेकर आया, आधा लोटा दादी ने खुद पिया और फिर आधा क्या किया, आधा चोर को पिला दिया और कहा कि जो है अब हम लोग क्या हो गए हैं, माँ बेटे हो गए, क्योंकि जूठा खाने के कारण उन्होंने इसको एक संबंध में बांध दिया। अब तुम चाहे चोरी करो या खेती करो, उनकी बात मानकर चोर चोरी छोड़कर खेती करने लगा। अब उन्होंने कहा तुमको चोरी करनी है चोरी करो, खेती करनी है खेती करो। अब जब माँ और बेटे का रिश्ता हो गया तो भाई वो भी बड़ा आत्मसम्मान वाला व्यक्ति था, उसने भी क्या किया, उस घर में चोरी नहीं करी और हमेशा के लिए चोरी छोड़ दी और खेती बाड़ी करने लगा। लेखिका की बहनों में कभी इस हीन भावना की बात नहीं आई कि वो एक लड़की है। पहली लड़की जिसके लिए परदादी ने मन्नत मांगी थी वह मंजुला भगत थी। दूसरे नंबर की लड़की खुद लेखिका मृदुला गर्ग थी। घर घर का नाम उन्माद था, घर का नाम उमा था। तो यहाँ पर क्या बताया गया कि जो है उन्होंने इतनी पांच भाई लड़कियां होने के कारण उनके अंदर कभी भी इस बात की हीन भावना नहीं आई कि इतनी सारी लड़कियां हैं। वो बड़ा ही गर्व करती थी कि वो लड़कियां हैं। तो जो मन्नत मांगी गई उसमें जो पहली लड़की आई वो क्या थी, हमारी मंजुला भगत थी। दूसरे नंबर पे खुद मृदुला गर्ग थी जिनके घर का नाम क्या था, उमा। तीसरी बहन का नाम चित्रा और उसके बाद रेणु और अचला नाम की बहनें थी। याद रखिए, आपको ये नाम याद रखने पड़ेंगे क्योंकि ये नाम पूछे जा सकते हैं आपसे। इन पांचों बहनों के बाद एक भाई राजीव था, अभी इनके बारे में भी बताया जाएगा आपको। तो याद रखिए, पहला मंजुला, दूसरा मृदुला, तीसरी चित्रा, उसके बाद में चौथी रेणु और अचला, और जो छठे नंबर पे उनके बाद भाई आया वो था राजीव। तो ये पूरे टोटल छह बच्चे थे जिनके बारे में अब हम आगे पढ़ेंगे। लेखिका का भाई राजीव hindi में और अचला अंग्रेज अंग्रेजी में लिखने लगी और रेणु विचित्रा स्वभाव की थी। ठीक है, तो यहाँ पर क्या बताया, राजीव किसमें लिख रहा था, hindi में, और अचला अंग्रेजी में। लेखिका मतलब लिखने का मतलब क्या होता है, लेखिका। जैसे मृदुला गर्ग hindi की लेखिका है, उसी तरह राजीव ने क्या चुना, hindi, और उनकी जो बहन थी अचला, उन्होंने क्या सुना कि वो अंग्रेजी यानी अंग्रेजी इंग्लिश लिटरेचर में लिखेंगी। स्कूल अब उनकी जो उसके बाद वाली बहन थी रेणु, वो कुछ विचित्र ही स्वभाव की लड़की थी, यानी कि उनका स्वभाव बाकी सभी से एकदम डिफरेंट था। क्या था? स्कूल से वापसी के समय गाड़ी में बैठने से इनकार कर देती थी और पैदल चलकर ही पसीने में तर होकर घर आती थी। यानी वो मना कर देती थी कि मैं अब गाड़ी से नहीं जाऊंगी। स्कूल से लेके घर तक का रिश्ता, जो जितना भी रास्ता होता था वो पैदल तय करती थी और पूरी तरीके से पसीने में भीग के तरबतर होके घर पहुंचती थी। उनके विचार से सामंतवादी व्यवस्था के खिलाफ थे। सामंतवादी मतलब जो उनके क्या कहते हैं, आपको कहते हैं ना कि किसी पे शासन करना, उसको सामंतवादी। तो वो आप किसी पे जो शासन कर रही संस्था होती थी उनका साथ देना वो अच्छा नहीं समझते थे। और ये कार वगैरह ये सारी लेविश लाइफ जो है वो सामंतवादी जो व्यवस्था थी वो उसके स्वरूप में वो मानती थी, इसलिए वो कार का इस्तेमाल नहीं करती थी। वह बीए पास करना भी उचित नहीं मानती थी। लेखिका की तीसरी बहन चित्रा को पढ़ने में कम और पढ़ाने में अधिक रुचि थी। अब जो उनकी तीसरी बहन थी चित्रा, उनका क्या था, वो पढ़ने में कम विश्वास रखती थी और पढ़ाने में ज्यादा। इस कारण उनके शिष्यों से उनके कम अंक आते थे। कहने का मतलब जो वो शिष्यों को पढ़ाती थी उनके अंक ज्यादा आते थे और खुद चित्रा के अंक क्या हो जाते थे, अंक मतलब नंबर्स, शिष्यों के नंबर्स ज्यादा आते थे और खुद चित्रा के जो नंबर्स होते थे वो कम आते थे। उसने अपनी शादी के लिए एक, एक लड़का पसंद करके ऐलान किया कि वह शादी करेगी तो उसी से करेगी और उसी के साथ उसकी शादी हुई। मतलब चित्रा ने जो है एक लड़का पसंद किया और उसने डिसाइड कर लिया कि मैं इसी के साथ शादी करूंगी और एंड में उसने उसी के साथ ही शादी करी। अचला सबसे छोटी बहन पत्रकारिता और अर्थशास्त्र की छात्रा थी। जो सबसे छोटी बहन थी वो क्या थी, पत्रकारिता यानी कि पब्लिकेशन हाउस जहाँ पे हम पब्लिश करते हैं आपका, वहां पर, और अर्थशास्त्र की जो है वो छात्रा थी। उसने पिता की पसंद से शादी कर ली थी और उसे भी लिखने का रोग था। सभी ने शादी का निर्वाह भली भांति किया। कहने का मतलब है सभी, अब उसने पिता की मर्जी से शादी करी और सबकी शादी हो गई। सभी ने अपनी शादियों का निर्वाह बहुत अच्छी तरीके, मतलब शादी के रिश्ते को बहुत अच्छी तरीके से निभाया, समझा, किया और जितने कर्तव्य होते हैं उन सब का पालन किया। लेखिका शादी के बाद बिहार के एक कस्बे डालमिया नगर में रहने लगी। अब अब मृदुला जी अपने बारे में बता रही हैं कि जब मेरी शादी हुई तो कहाँ पर आ गई वो, बिहार के एक कस्बे, कहाँ, डालमिया नगर में। वहीं पर वहाँ की औरतों के साथ उन्होंने नाटक भी किए, मतलब स्टेज शोज जो होते थे वो उन्होंने किए। इसके बाद मैसूर राज्य के कस्बे बागल बागलकोट में रही। वहां लेखिका ने अपने बलबूते पर प्राइमरी स्कूल खोला, जिसमें उनके और अन्य अफसरों के बच्चों ने अपनी पढ़ाई की तथा भिन्न भिन्न शहरों के अलग अलग विद्यालयों में दाखिला लिया। अब उसके बाद वो कहाँ आ गई, मैसूर के बागलकोट में। वहां पर उन्होंने एक प्राइमरी स्कूल खोला, जिसमें सिर्फ क्या होता था, उनके ही बच्चे नहीं पढ़ रहे थे, जिसमें उनके बच्चे यानी खुद मृदुला जी के बच्चे भी पढ़ रहे थे और उनके अफसरों के जो बच्चे थे वो भी आकर उस विद्यालय में पढ़ रहे थे। और वो विद्यालय इतना सक्सेसफुल रहा कि आगे चल के वहां से निकलने वाले बच्चे बहुत बड़े-बड़े स्कूल्स में भी उन्होंने दाखिला लिया। विद्यालय खोलकर लेखिका ने दिखा दिया कि वे अपने प्रयास से में कभी असफल नहीं हो सकती, परंतु लेखिका स्वयं को अपनी छोटी बहन रेणु से कमतर आंकती थी। अब उन्होंने भाई स्कूल खोलना कोई बहुत छोटा काम नहीं होता, बहुत मेहनत लगती है, बहुत आपको करनी पड़ती है, समझ बूझ के साथ करना पड़ता है। उन्होंने विद्यालय खोला और उन्होंने बताया कि वो किसी से कमतर नहीं है, वो जो भी चाहें ठाने वो कर सकती हैं। लेकिन उनकी जो छोटी बहन रेणु थी वो हमेशा अपने आप को उससे कमतर मानती थी। वे एक अन्य घटना का स्मरण करते हुए लिखती हैं कि दिल्ली में 1950 के अंतिम दौर में 9 इंच तेज बारिश हुई तथा चारों तरफ पानी भर गया। रेणु की स्कूल बस नहीं आई। तो अब ये वो क्यों ऐसा समझती हैं, क्यों उनको लगता था कि रेणु ज़्यादा अच्छी है और हम नहीं हैं, तो उसका उसको बताने के लिए उन्होंने एक घटना को सामने रखा। वो घटना क्या थी, सन 1950 में दिल्ली में बहुत ज़्यादा बारिश हुई, यानी कि 9 इंच के करीब बारिश हुई। और उस बारिश में क्या हुआ कि रेणु की बस नहीं आई। जाहिर सी बात है इतनी बारिश होगी तो उसकी स्कूल बस नहीं आई। सबने कहा कि स्कूल बंद होगा अतः वह स्कूल ना जाए, किंतु वह ना मानी। अब जाहिर सी बात है इतनी बारिश में स्कूल कौन खोलेगा। अब पहले की तरह ये थोड़ी ना मोबाइल और फोन वगैरह होते थे कि सबको मैसेज आ जाए कि भाई today is rainy day holiday, ऐसा नहीं होता था। तो क्या हुआ, सबने बोला कि भाई इतनी तेज बारिश हो रही है स्कूल बंद होगा, लेकिन रेणु नहीं मानी। तो उसने क्या किया, अपनी धुन की पक्की वह दो मील पैदल चलकर स्कूल गई और स्कूल बंद होने पर वापस लौट कर आई। मतलब अब उसको धुन थी कि नहीं मैं देखूंगी पहले स्कूल बंद है कि नहीं, किसी की बात उसने नहीं मानी और वो दो मील पैदल चल के इतनी बारिश में भरे पानी में वो चल के गई और वहां जब उन्होंने देखा कि स्कूल बंद है तो फिर दो मील चल के वापस आई। मतलब दो मील चल के जाना और उसी कठिन परिस्थितियों में दो मील चल के वापस आना। वो वापस आई और उन्होंने तब अपने आप को संतुष्ट किया कि हाँ ऐसा था कि स्कूल, तो आप सबने बोला स्कूल बंद था।
लेखिका मानती हैं कि अपनी धुन में मशिल की ओर चलते हुए, मंजिल की ओर चलते जाने का और अकेलेपन का कुछ और भी मज़ा होता है। अब इस वक्तव्य पे उन्होंने एक बोला कि अपनी धुन में मंजिल पाना, मंजिल चाहे कुछ भी हो, हम डिसाइड नहीं कर रहे कि हम हर किसी के इंसान की हर कोई एक मंजिल होती है, तो उनका कहने का मतलब था कि हम कोई भी मंजिल डिसाइड कर लें, कुछ भी कर लें, तो अगर हम उसमें बगैर सोचे अपनी धुन में चलते रहें और बुरी मशक्कत के बाद उस मंजिल को पा लें तो उसका मज़ा सिर्फ हम समझ सकते हैं, कोई और नहीं समझ सकता। मतलब अगर हमने कोई चीज़ सोची है और उसके लिए खूब मेहनत करी है और मेहनत करने पर वो चीज़ हमें हासिल हो जाए तो उसका जो मज़ा है वो कोई और सोच ही नहीं सकता। तो यहाँ पर हमारा ये पार्ट खत्म हुआ, जहाँ पर हमने आपको ये पूरा सार, पार्ट का एक सार बताया। हमने आपसे पहले भी कहा कि बहुत ही बारीकियां हैं इस chapter के अंदर, चाहे भाई बहनों के नाम हो, चाहे उन्होंने किस फील्ड में काम किया वो हो, दादी परदादी, नानी माँ, पिताजी, नाना, इन सब के प्रोफेशन हो या उनकी सोच हो, कहीं से कुछ भी आपसे पूछा जा सकता है। इसलिए आप बहुत ध्यान पूर्वक चीज़ों को पढ़िए, chapter को रीड करना बहुत ज़रूरी है। इसलिए जब भी आप किसी भी सब्जेक्ट्स में देखिए, एमसीक्यूज बेस्ड क्वेश्चन के लिए जब भी आते हैं तो उनके लिए आपको बहुत अच्छे से रीड करना बहुत ज़रूरी होता है। ओके, तो यहाँ पर हम अपना chapter ख़त्म कर रहे हैं और इसके प्रश्न उत्तर के लिए हम आपसे थोड़ी देर बाद फिर मिलते हैं। Okay, thank you, bye bye.